नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम बात करेंगे कि जो हमारे छोटे बच्चे होते हैं जन्म के बाद, जितने भी न्यूबॉर्न बेबीज़ हैं, जितने की मतलब 3 महीने तक के जो बच्चे होते हैं, उनके पेट में जो है बहुत ज़्यादा गैस की प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से क्या होता है, बच्चे को रात में बहुत ज़्यादा रोता है बच्चा, बच्चा रात में सो नहीं पाता। तो इसकी प्रॉब्लम को आप जड़ से कैसे ख़त्म कर सकते हैं? अगर आप एक न्यू मॉम बनी है या फिर आपके आसपास कोई बनने वाला है या फिर आपके आसपास कोई बना है, तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर कोई है आस पड़ोस में तो उसके साथ ये वीडियो ज़रूर SHARE कीजिएगा, जिससे कि उसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सके। देखिए दोस्तों, जितने भी छोटे बच्चे होते हैं उनके पेट के दर्द की जो समस्या है वो 100% सभी में होती है, जो कि गैस की प्रॉब्लम होती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि गैस की प्रॉब्लम आपके बच्चे के पेट में हो ही ना। तो देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जो है इस तरीके से जो हींग होती है, ये दो प्रकार की हींग होती है। एक इस प्रकार की होती है जो कि है साबित हींग, जिसे हम बोलते हैं खड़ी हींग, हींग या साबित हींग। इसको आप थोड़ा इग्नोर कीजिएगा, ये जो है मैंने अजवाइन की डिब्बी में डाल दी थी, जिसकी वजह से इसमें अजवाइन लग गई, ठीक है। तो ये हमारी है खड़ी हींग, ठीक है। अगर आपके पास खड़ी हींग है, साबित हींग है, तो आपको इसको यूज़ कैसे करना है, और नहीं भी है तो आपको जो है इस तरीके से जो पिसी हुई हींग होती है उसका भी आप यूज़ कर सकती हैं। दोनों का यूज़ कैसे करना है और कितनी क्वांटिटी में करना है और कब करना है, वही हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर देते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस हींग के बारे में, ठीक है। तो देखिए, आपको क्या करना है, ये जो खड़ी हींग है, साबित हींग, आपको किसी भी जनरल स्टोर पे इजीली मिल जाएगी। आपको सिंपली बोलना है कि जो साबित हींग होती है वो हमको दीजिए। तो आप इस तरीके की हींग लेके आइए। आपको क्या करना है, पर डे, पर डे आपको क्या करना है, रात में खाना खाने के बाद आपको ये चीज़ करनी है। चाहे आप ये वाली कर रहे हो चाहे ये वाली करें, आपको करना कब है, खाना खाने के बाद आपको ये चीज़ करनी है रात में, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए ये चीज़ हम कर रहे हैं ये वाली खड़ी हींग के साथ, तो आपको क्या करना है, इतना सा टुकड़ा, ये जितना सा टुकड़ा आप देख रहे हैं, ये देखिए ध्यान से देखिएगा, ये जो है इतना सा टुकड़ा आपको क्या करना है, लेना है इस तरीके से, ठीक है। अब इसको करना क्या है, आपको इस तरीके से एक छोटा सा कॉटन होता है, इस तरीके से आप इस कॉटन में आपको इस तरीके से इसको इस अच्छे अच्छे तरीके से इसको लपेट दीजिए इस तरीके से, ठीक है। ऐसे ऐसे आप इसको जो है कब यूज़ कर सकती हैं आप बच्चे, जैसे आज आपके बच्चे ने जन्म लिया है, आज आप माँ बनी है, तो उसके 6 दिन बाद से आप इस तरीके को यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपके बच्चे के पेट में गैस प्रॉब्लम की स्टार्ट ना हो। और ये चीज़ आप तब तक करें जब तक कि आपका बच्चा 3 महीने का नहीं हो जाता, और रेगुलर बेसिस पे करें। इससे ना आपको गैस की प्रॉब्लम होगी ना ही बच्चे को, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इस तरीके से इसकी एक बॉल बना लेनी है, इसको सेव कर लेना है। अब आपको क्या करना है, इसको आँच में जो गैस होती है उसमें आपको जो है इसको भूनना है। आप इसको डायरेक्ट तवे पे रखकर भून सकते हैं, ठीक है। आप डायरेक्ट इसको आँच में दिखा करके भून सकते हैं, या फिर आप जैसे गैस जल रही है, गैस के ऊपर जो छन्नी होती है जिसमें हम जैसे भरता वगैरह के लिए बैगन भूनते हैं, आप उस पर भी इसको रख के भून सकते हैं। या फिर आप इसको जो चिम-, चिमटा होता है जिससे रोटियां सेकते हैं, उससे पकड़ के आप इसको जो है डायरेक्ट आग में इस तरीके से दिखा करके उसमें भी आप इसको भून सकते हैं, ठीक है।
इसको लगाने से फ़ायदा क्या होगा कि जो हींग है वो जलेगी नहीं, जलेगी ये सिर्फ जो कॉटन है वो, ठीक है। जब ये भुन जाएगी अच्छी तरीके से, उसके बाद आप इसका जो कॉटन थोड़ा थोड़ा सा जो थोड़ा बहुत जो, जो भी लगा उसको साफ़ करके आपको सिंपली क्या करना है, आधे गिलास पानी से या एक गिलास पानी से, इससे कोई मैटर नहीं होता है। आपको जैसे आप गोली खाते हैं ना, दवाइयाँ खाते हैं, आपको सिंपली इसको डालना है मुंह में और ऊपर से पानी पी लेना है, बस इतना सा काम करना है। इसको भूंज करके आपको खाना है। क्वांटिटी मैंने आपको बता ही दी कितनी खानी है। आपको इसको पर डे खाना है, 3 मंथ तक रेगुलर कर सकते हैं। उसके बाद भी अगर आप खाना चाहते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप खा सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आपके पेट में जो गैस प्रॉब्लम होगी वो बिल्कुल दूर होगी। आपके, आप रेगुलर बेसिस पे इसको जो है खाएंगी तो आपके बच्चा भी आपकी ब्रेस्ट फीडिंग करेगा, जिससे क्या होगा बच्चे के पेट में भी गैस की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो ये तो हो गया पहला तरीका। इस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है, जो कि खड़ी हींग है। अब जैसे कि ये हमारी है जो कि नॉर्मली हम सब्जी वगैरह में यूज़ करते हैं, हर घर में मिल जाती है। इस तरीके की जो हींग होती है दानेदार होती है, ठीक है, पिसी टाइप में होती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आप जब भी रोटी खा रही है उसके बाद, मतलब रात में आप खाना खा रही है उसके बाद आपकी रोटी का जो आखिरी कौरा होता है, ठीक है, जैसे कि ये रोटी है आपकी, ठीक है, आपने इस तरीके से ये जो आपकी रोटी का ये आखिरी कौरा है, ठीक है, इस तरीके से ये मैंने थोड़ा छोटा लिया, आप थोड़ा बड़ा ही लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपकी रोटी का ये आखिरी कौरा है। आपको क्या करना है, इस कौरे में ही आपको कितनी, देखिए ध्यान से देखिएगा, तकरीबन इतनी इतनी हींग आपको क्या करनी है, इस रोटी के अंदर आपको इस तरीके से भर करके और सिंपली इस तरीके से ढक करके जो भी सब्जी आप खा रही है, जिस भी चीज़ से आप खा रही है, उस चीज़ से आपको लपेट करके इसको इस तरीके से खा लेना है। आखिरी में, सबसे आखिरी कौरा जो आपका बचेगा उसमें आपने पूरा खाना खा लिया, एक रोटी खाती है, दो रोटी खाती है, तीन रोटी खाती है, जितनी भी खाती हैं आप खा लीजिए। जो आपकी लास्ट की रोटी का कौरा होगा उसको आपको थोड़ी सी हींग के साथ में खा लेना है, डायरेक्ट हींग के साथ खा लीजिए। इससे क्या होगा कि आपके पेट में गैस की जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल भी नहीं होगी, ना आपको ना आपके बच्चे को। ये जो तरीका है मैंने खुद अपने ऊपर भी आजमाया। जब मेरा बेबी हुआ था तब मैंने भी इस तरीके को भी, मैंने जब स्टार्टिंग में, जब मैं जैसे बेबी को छः दिन ही हुए थे तब स्टार्टिंग में मैंने कम से कम एक महीने तक इस तरीके को अपनाया था। उसके बाद मैंने एक महीने बाद ये रोटी वाला जो तरीका है इसको दो तीन चार महीने तक अपनाया था, जिससे कि मेरे बच्चे के पेट में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई भी गैस की प्रॉब्लम नहीं हुई है, ठीक है, और ना ही मुझे। तो इस तरीके से अगर आपके बच्चे के पेट में भी बहुत ज़्यादा गैस बनती है तो आप भी इस तरीके को ज़रूर अपनाएं। दोनों ही तरीके बहुत ज़्यादा सेफ़ है और कारगर है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। आपके पास ये हींग है तो इस हींग का यूज़ करें, आपके पास इस तरीके की खड़ी हींग है, साबित हींग है तो आप इस तरीके का यूज़ करें। बच्चों को गैस की प्रॉब्लम से बचाने के लिए बहुत अच्छा कारगर तरीका है। और इसी के साथ साथ आप जो भी सब्जी वगैरह बनाती है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हींग डालने की कोशिश कीजिए, जिससे कि आपके बच्चे के पेट में जो गैस बनती है वो ईजिली पास होती रहे, उसके पेट में गैस की प्रॉब्लम से दर्द ना हो। तो उम्मीद करती हूँ छोटा सा वीडियो हेल्पफुल हो। हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को SHARE कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.